Hello dear friend friend आप सभी का स्वागत है अपने educational channel find job education में। देखिए डियर, इस वीडियो में अपन बात करते हैं कॉलेज लेक्चरर यानी Assistant professor है, उसकी क्या तो सैलरी है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत ही अच्छा मोटिवेशन मिलने वाला आपको। इस वीडियो में अपन कंप्लीट बात करेंगे इसकी सैलरी, दो साल में जब आप प्रोबेशन पीरियड में रहेंगे तब कितनी सैलरी मिलेगी, दो साल के बाद कितनी सैलरी मिलेगी, ठीक है। फिलहाल ओल्ड पेंशन स्कीम लागू हो चुकी है Rajasthan में, ओपीएस। तो ओपीएस में इनकी सैलरी में कितनी वृद्धि हुई है, अभी नया डीए भी मिल गया है, ठीक है ना, डीए में इंक्रीमेंट भी हो गया, डीए में वृद्धि भी हो गई है, ठीक। साथ ही इनको कितनी छुट्टी मिलती है, कितनी लीव मिलती है, और जो इनका मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है इनका प्रमोशन। प्रमोशन कैसे होता है, कब ये कॉलेज प्रिंसिपल बन जाते हैं, यानी कितने समय बाद ये कॉलेज प्रिंसिपल बनेंगे, तो अपन पूरा देखेंगे इस वीडियो में। वीडियो को बगैर स्किप किए देखना। और साथियों, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि आप first grade teacher, second grade teacher, REET, PTI, PTI को कितनी सैलरी मिलती है, है ना, पीटीआई की अभी वैकेंसी आने वाली है, नई वैकेंसी, उसके बारे में आप कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हैं, पूरी जानकारी, ऑथेंटिक जानकारी मिलेगी आपको। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए इनकी ग्रेड पे होती है छः हज़ार, लेवल में आते हैं एल पंद्रह में, ठीक है, एल पंद्रह में आते हैं। बहुत ही अच्छी सर्विस है, बहुत ही बढ़िया सर्विस है। क्या इनकी मतलब स्टेटस रहता है, बहुत ही बढ़िया jobprofile है। अपन बात करें कि एस डी एम की, तो एस डी एम की भी लेवल एल चौदह में आता है। एस डी एम भी, एस डी एम की ग्रेड पे भी चौवन सौ होती है। अब पे बैंड की बात करें तो वो पे बैंड ये लेवल सिक्स है, उसमें सॉरी पे कमीशन सिक्स में होता था पे बैंड, तो इनका पे बैंड है पंद्रह हज़ार छः सौ से उनतालीस हज़ार सौ। अब देखिए दो साल तक इनका प्रोबेशन पीरियड चलता है Rajasthan में, हर सर्विस में, चाहे कोई सी सर्विस हो, दो साल का प्रोबेशन पीरियड सभी सर्विस में चलता है। तब आपको दो साल तक कम ही सैलरी मिलती है, फिक्स सैलरी मिलती है। वो कितनी मिलेगी, वो मिलेगी आपको बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये। अब देखिए आपकी कटौती किस में होगी। इससे पहले कटौती होती थी एन पी एस में, यानी न्यू पेंशन स्कीम। पहले एन पी एस चलता था तो उसमें आपका दस परसेंट पैसा कटता था और दस परसेंट ही गवर्नमेंट अपनी तरफ से देती थी। अब वो एन पी एस की कटौती होगी बंद, एक अप्रैल दो हज़ार बाईस से हो गई बंद। अब आपका पैसा किस में कटेगा, तो वो जी पी एफ में कटेगा। और आर जी एच एस है, ये तो है ही Rajasthan गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम, यानी आपको जो मेडिकल सुविधा मिलेगी, जो चिकित्सक सुविधा मिलेगी, जो इसमें प्राइवेट हॉस्पिटल शामिल है, उसमें आपको फ्री इलाज मिलेगा प्राइवेट हॉस्पिटल में, ठीक है, आर जी एच एस कार्ड के तहत। तो उसमें आपका आठ सौ पचहत्तर रुपये कटेगा। अब एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि जब आप प्रोबेशन पीरियड में रहेंगे तब आपका जी पी एफ नहीं कटेगा, जो जनरल पेंशन फंड है, जी पी एफ है, उसमें पैसा नहीं कटेगा। तो इन हैंड सैलरी आपको इकतालीस हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये मिलेंगे। अब देखिए साथ ही दो साल के बाद आपके मज़े ही मज़े स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि आपकी जो बेसिक सैलरी है वो बढ़ जाएगी, आपका फिक्सेशन हो जाएगा लेवल पंद्रह के अंदर। अब आपकी बेसिक सैलरी होगी साठ हज़ार सात सौ रुपये। डी ए, डी ए फिलहाल चल रहा है आज के दिन चौंतीस परसेंट। ये डी ए कब का है, ये जनवरी दो हज़ार बाईस का डी ए है, जो कब बढ़ा है, एक अप्रैल दो हज़ार बाईस को बढ़ा है। एच आर ए आपको नौ परसेंट और अठारह परसेंट की दर से मिलेगा। अठारह परसेंट एच आर ए कहाँ मिलेगा, तो देखो वाई कैटेगरी की सिटी कौन कौन सी है, जैसे जयपुर है, जोधपुर है, बीकानेर है, अजमेर है, कोटा, ठीक है, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, अजमेर, कोटा। इनमें ध्यान देना, एक चीज़ बताऊंगा, जो सिटी एरिया है ठीक है। पूरे जयपुर में नहीं, पूरे जोधपुर में नहीं, ठीक है, इनका सिर्फ और सिर्फ जो सिटी एरिया है, जैसे जयपुर है तो जयपुर में ग्रामीण एरिया भी आता है और जयपुर में शहरी एरिया जो शहरी क्षेत्र है वो भी आता है, ठीक है। तो जिनका सिटी एरिया है वहाँ पे आपको एच आर ए मिलेगा अठारह परसेंट, बाकी सभी जगह आपको एच आर ए मिलेगा नौ परसेंट, ठीक है, चाहे आपकी ड्यूटी अलवर में हो चाहे कहीं और हो। अब बात करें एक्स्ट्रा अलाउंस की, तो इनको एक्स्ट्रा अलाउंस कुछ और नहीं मिलता है, नई ट्रैवलिंग अलाउंस मिलता है। ग्रॉस सैलरी इनकी हो जाएगी छियासी हज़ार आठ सौ रुपये और बानवे हज़ार दो सौ चौवालीस। जब इनको अठारह परसेंट एच आर ए मिलेगा तब बानवे हज़ार दो सौ चौवालीस रुपये। डिडक्शन की बात करें तो देखो डिडक्शन क्या क्या होता है। G P F general pension fund, ये देखो प्रोबेशन पीरियड के अंदर नहीं करता है, यानी दो साल बाद ही कटना स्टार्ट होता है। ये स्लैब के अनुसार करता है, आप जिस स्लैब में आते हैं, आपकी बेसिक पे जिस स्लैब में आती है उसी के अनुसार कटता है। फिलहाल कटेगा पैंतीस सौ पिचहत्तर रुपये। ऐसा ही ये स्टेट इंश्योरेंस होता है, ऐसा ही, ठीक है। जैसे आपके साथ मान लो कोई दुर्घटना हो जाती है, ठीक है, आप एक्सीडेंट हो जाते हैं कहीं, तब एस आई के जरिए आपको पैसा मिलता है, ठीक है, क्लेम मिलता है, वो होता है ऐसा ही स्टेट इंश्योरेंस। ये भी करवाना नेसेसरी रहता है, ज़रूरी रहता है। तीन हज़ार रुपये आपका कटता है, आप ज़्यादा भी कटवा सकते हैं। ये पूरा पैसा आपको रिटायरमेंट के समय मिल जाता है फिर विद इंटरेस्ट, जीपीएफ और एसआई दोनों का पैसा। आरजीएचएस मैंने आपको बता ही दिया कि भैया आप कोई भी हेल्थ से रिलेटेड सुविधा ले सकते हैं प्राइवेट हॉस्पिटल में, आपका पैसा आठ सौ पचहत्तर रुपये कटेगा स्लैब के अनुसार, ठीक है। टोटल कटौती आपकी ये हो जाएंगी। अब देखिए नेट सैलरी आपकी कितनी मिल जाएगी कटने के बाद, तो आपकी नेट सैलरी होगी seventy nine thousand three hundred fifty six जब आप दो साल के अंदर, सॉरी, जब आप एच आर ए नौ परसेंट लेंगे तब, और जब आप एच आर ए अठारह परसेंट लेंगे तब आपकी net salary eighty four thousand nine hundred ninety four. अब देखो इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि भाई आपकी सैलरी में बढ़ोतरी किस प्रकार से होगी। देखिए डियर, वीडियो में पूरी जानकारी ऑथेंटिक दे रहा हूँ, एकदम वर्बली जानकारी दे रहा हूँ। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब देखो इंक्रीमेंट यानी सैलरी में बढ़ोतरी किस प्रकार से होती है, तो ये दो प्रकार से होती है। एक तो आपकी जो बेसिक पे है उस पर इंक्रीमेंट लगता है। <clears throat> ये कब लगता है? ये लगता है साल में एक बार एक जुलाई को। एक इंक्रीमेंट लगता है आपके महंगाई भत्ते पे, डीए पे, साल में दो बार लगता है, एक जनवरी में एक जुलाई में, ठीक है। फिलहाल डीए चल रहा है चौंतीस परसेंट, जो जनवरी में बढ़ा है वो डीए। प्रोफाइल की बात करें तो बहुत ही अच्छी प्रोफाइल है, बहुत ही बढ़िया है इनकी प्रोफाइल, बढ़िया स्टेटस रहता है। वर्क काम आपको पता होगा कि भाई college lecturer है उसका क्या काम रहता है, कॉलेज में जाके स्टूडेंटों को पढ़ाना, ठीक है। छुट्टी, अब देखो इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, छुट्टी इनको कितनी क्या मिलती है। तो संडे की गवर्नमेंट हॉलीडे, जो भी सरकारी हॉलीडे आते हैं वो सभी छुट्टी। एजुकेशन लीव यानी आगे पढ़ाई के लिए छुट्टी, ठीक है। जैसे आप आगे पीएचडी करना चाहते हैं, ठीक है, आगे पढ़ाई करना चाहते हैं, तब आपको कितनी छुट्टी मिलती है। तो जब आप प्रोबेशन पीरियड में रहते हैं इन टू ईयर, दो साल के अंदर, तब आपको एजुकेशन लीव मिलेगी एक महीने की, ठीक है।
एक महीने से ज़्यादा लेंगे विदाउट पे मिलेगी, इसकी आपको सैलरी नहीं मिलेगी, ठीक है, विदाउट पे लीव। एक महीने से ज़्यादा लेंगे तो जो आपका प्रोबेशन पीरियड है दो साल, वो उतना ही आगे बढ़ जाएगा। दो साल कंप्लीट होने के बाद आप अपनी इच्छा के अनुसार कितनी भी ले सकते हैं विदाउट पे लीव, ठीक है। एक बार में आप छः महीने की ले सकते हैं, ठीक है, इसे फिर आगे और बढ़वा सकते हैं। यदि आपके बच्चा होता है तब आपको पितृत्व अवकाश मिलता है पंद्रह दिन का, मातृत्व अवकाश मिलता है आपको छः माह का, पंद्रह आपको सी एल मिलेंगी, ये दो साल बाद ही मिलेंगी, पंद्रह पी एल मिलेंगी, ठीक है, बीस मेडिकल लीव, दो आर एच, दो ऐच्छिक अवकाश मिलेंगे। प्रोबेशन पीरियड में आपको सिर्फ पंद्रह सी एल सी एल मिलती है, ध्यान रखना, ठीक है। इसके अलावा आपको कोई और अवकाश नहीं मिलता है दो साल के अंदर प्रोबेशन पीरियड में।
अब देखिए साथियों, यदि अपन बात करें प्रमोशन की, यानी प्रमोशन किस प्रकार से होता है, तो देखो Rajasthan में एक रूल होता है प्रमोशन का। वो रूल क्या होता है समझिए आप पहले। Promotion are given at first ten year of their service, secondly twenty year, thirdly thirty year. यानी कि जो गजेटेड पद हैं, जो लेक्चरर से ऊपर हैं, उनकी एसीपी लगती है दस साल बाद, ठीक है ना। दस, बीस और तीस का रूल होता है। एसीपी का रूल क्या होता है, जैसे मान लो आप Assistant professor बने, college lecturer बने, आपका प्रमोशन किस में होना है, भाई आपका प्रमोशन होना है एसोसिएट ऑफ प्रोफेसर में। इसकी ग्रेड पे होती है छियासठ सौ, ठीक है। अब मान लो <clears throat> जैसे आगे पद खाली नहीं है एसोसिएट प्रोफेसर के, ठीक है, तो क्या होगा, आपको दस साल बाद ऑटोमेटिक अगली एसीपी मिल जाएगी, अगली ग्रेड पे मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन ऐसा होता नहीं है, ऐसी सिचुएशन आती नहीं है, प्रमोशन जल्दी हो जाता है। प्रमोशन की अपन बात करें तो देखो तकरीबन सात से आठ साल में, यहाँ पे सात से आठ साल जब आप काम करते हैं, एक्सपीरियंस ले लेते हैं, पढ़ाते हैं, ठीक है, तब आपका प्रमोशन हो जाएगा एसोसिएट प्रोफेसर के अंदर। इसके आठ से नौ साल बाद आपका प्रमोशन हो जाएगा प्रोफेसर में। प्रोफेसर में आने के बाद यदि आपकी क्वालिफिकेशन है तो ठीक है, प्रोफेसर में आने के बाद उसके बाद आपके प्रमोशन में थोड़ा समय लगता है। अब देखिए डियर, इसके बाद प्रमोशन होगा आपका सीनियर प्रोफेसर इन यूनिवर्सिटी। अब आप सीनियर प्रोफेसर बन जाएंगे कॉलेज के अंदर। ये दोनों पद कम होते हैं, ठीक है, इसलिए इनमें आगे प्रमोशन होने में भी काफ़ी समय लगता है। इसके बाद जैसे ही आप इस पर सात से आठ साल काम कर लेते हैं, पढ़ा लेते हैं, एक्सपीरियंस ले लेते हैं, तब आपका प्रमोशन हो जाएगा college principal के अंदर। बहुत ही शानदार, बहुत ही बढ़िया जॉब है, बहुत ही अच्छी सैलरी रहती है इसी college principal की, यानी कि Rajasthan की हाईएस्ट जॉब इसे ही कह सकते हैं अपन, ठीक है, college principal. तो इस प्रकार से इनका प्रमोशन होता है। तो साथ ही यदि आपको इसके अलावा कोई और जानकारी चाहिए वीडियो में तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप first grade, second grade, third grade teacher, ठीक है, पीटीआई, अभी पीटीआई की भर्ती आने वाली है, पीटीआई की पाँच हज़ार एक सौ छब्बीस पदों पर भर्ती आने वाली है, तो उनसे रिलेटेड आपको कोई भी जानकारी चाहिए, ठीक है, उनकी भाई क्या तो सैलरी रहती है, कौन कौन से उनको अतिरिक्त भत्ते मिलते हैं, ठीक है, और छुट्टी उनको क्या क्या मिलती है, तो आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं, पूरी डिटेल देख सकते हैं, कंप्लीट उसकी डिटेल मैंने डाली हुई है वहाँ पे। क्या तो उनका एग्जाम पैटर्न रहेगा, ठीक है, कब उनका एग्जाम हो जाएगा, अभी नोटिफिकेशन नहीं आया पीटीआई का, मई महीने में नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा, ठीक है।
और डियर, मैं आपसे एक बार फिर कहना चाहूँगा कि यदि आपको एक परसेंट भी वीडियो में कोई फिजूल जानकारी मिली हो तो चैनल को आप अनलाइक कर देना, लेकिन यदि छोटी सी भी आपको न्यूज़ अच्छी लगी हो, ठीक है, वीडियो इंपॉर्टेंट लगाओ, जानकारी ऑथेंटिक लगी हो, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना फ्रेंड। Thank you friend.